कर दोस्तों आज हम आपको बताएंगे एक बहुत ही जवर्जस्त पलंग तोड़न उसका यह पूरी तरह से आरवेदिक होगा दोस्तों बिना किसी साइड इफेक्ट के बिना किसी नुक्षान के आपको बहुत ही बेहतरीन पर्फॉमस देगा आप बिश्तर पर बहुत इसे पहले जड़ी बुटी इसका नाम है इसे काली मुष्सिलini के नाम से जानते हैं यह आपको पंसारी के वहां असानी सिमिन जाएगा यह एक प्रकार की लकड़ी होती है इसे काली शॿक आते है ओं बहुत है देखिए काला काला साह इम्हों प्ला शुरया को कूट करके प इसको परियोग करना है इसको पीश कर बारिक पाउडर बना लेना है और दूसरा यह देखिए हमने इसको पीश करके बारिक पाउडर बना लिया है या इसमें दस ग्राम हमने लिया है काली मशली काली मशली और आपको इसमें मिला लेना है सफेद मुस्ली दोनों को 30 ग्राम मिला करके दुस्तों इसे हम आपस में अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे यह दवा आपकी बन करके अधार है अच्छी तरह से मिला करें अच्छी अच्छी तरह सेवार है कि मिला करके आपस में मिक्स कर लेंगे बनों और सदी अबसे आपकी दवा बन करके तयार है इसको परियोग कैसे करना है यह हम आपको बता देते हैं बस आपको एक अंडा लेना है अंडा जो है कच्चा अंडा लेना है आपको कच्चा अंडा ले करके इसे आप अंडे का मुख थोड़ा सा बोड़ देना है उसमें बस इस परकार से देखिए बस इस परकार से एक चुटकी उस अंडे में डाल देना है और उस अंडे को आज पर रख करके अध पका कर लेना है मतलब उसको ऐसा पकाना है कि पूरी तरह से जाम ना हो जिस तरह से हम लोग फ्राई बनाते हैं अंडे का इस परकार से उसी अंडे के उसी अंडे में ही डालना है अंडे का जो खूकला होता है जिसे हम अंडे को बस उपर से थोड़ा पोल लेना है उसमें एक चुटकी डाल करके उसी तरह आग पर रख देना है थोड़ा पक जाए अध पका रहे तब ही उसको खा जाना है उपर से पाली पी लेना है बस इतना ही परियोग करना है दोस्तों इसके परियोग से शेक्षियल पावर इतना अधिक बढ़ जाएगा कि आप सोच भी नहीं सकते अंग्रीजी दवाईया इसके आगे फैल है जो भी मैलफॉर्स या है अन्य बहुत सारी अंग्रीजी मेडिसीन का परियोग करते हैं इसको परियोग इसको परियोग करें लाब उठाएं बिना किसी साइड इफेक्ट का है जानकारी पसंद आया तो चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद